Namaskar Doston. दोस्तों, महाराष्ट्र का चुनाव जहां 20 नवंबर को वोट डाले जाएंगे, 288 सीटों पर मतदान होगा, लेकिन चुनाव में वोटिंग से ठीक पहले ऐसा लग रहा है कि बाजी महायुति के हाथों से पूरी तरह से निकल चुकी है, क्योंकि अब लड़ाई कुछ अलग हो गई है। अब लड़ाई हो गई है मराठी अस्मिता बनाम गुजरात लॉबी की। जी हां दोस्तों, लंबे वक्त से महाराष्ट्र में ये बातें चल रही थी कि गुजरात के लोगों का दखल महाराष्ट्र में ज्यादा है, लेकिन अचानक ये मुद्दा कैसे बना वीडियो में आपको मैं बताऊंगा। किस तरह से ये लड़ाई बड़ी होती जा रही है ये भी बताऊंगा, और राहुल गांधी इस लड़ाई में कैसे कूदे इस पर भी बात करेंगे। तो दोस्तों, महाराष्ट्र में उद्धव ठाकरे ने एक ऐसी बात बोल दी है जिसने महाराष्ट्र की अस्मिता को एक बार फिर से गुजरात के सामने खड़ा कर दिया है। महाराष्ट्र और गुजरात के बीच अस्मिता की जंग आज की नहीं बल्कि पुरानी है, लंबे वक्त से चली आ रही है। उद्धव ठाकरे के ग्रैंडफादर यानी कि बाला साहब ठाकरे के पिता प्रबोधन ठाकरे ने यह लड़ाई लंबे वक्त लड़ी, यानी ठाकरे परिवार की जड़ें राजनीतिक तौर पर भी और सामाजिक तौर पर भी महाराष्ट्र में बेहद मजबूत रही हैं। लेकिन narendra modi का एक बयान, जो बयान उन्होंने लोकसभा चुनाव के दौरान दिया था, वो आज बीजेपी के लिए टेंशन बन चुका है। उद्धव ठाकरे ने एक इंटरव्यू दिया, उस इंटरव्यू में जब उनसे पूछा गया कि अगर 23 नवंबर को कुछ नतीजे उनके साथ रहते हैं या ऐसी स्थिति बनती है कि उद्धव ठाकरे मुख्यमंत्री बन सकते हैं, लेकिन इसके लिए उनको बीजेपी के साथ जाना पड़ेगा, तो क्या उद्धव ठाकरे एक बार फिर भारतीय जनता पार्टी के साथ जा सकते हैं? इस पर उद्धव ठाकरे ने साफ तौर पर कह दिया कि बीजेपी के साथ जाने की कोई भी संभावना नहीं है, क्योंकि प्रधानमंत्री ने मेरे माता-पिता का अपमान किया है, मुझको नकली संतान कहा है। महाराष्ट्र की लोकसभा चुनाव के दरमियान उस चुनावी रैली में प्रधानमंत्री ने क्या कुछ कहा था, आपको वो भी सुनाते हैं।
मैं जरा बाला साहब ठाकरे के नकली शिवसेना के जो उनके संतान है।
दोस्तों, यही वो बयान है जिसने उद्धव ठाकरे को परेशान कर दिया था, और अब उद्धव ठाकरे ये कह रहे हैं कि जिन्होंने उनके माता-पिता का अपमान किया वो उनके साथ कभी नहीं जाएंगे। उद्धव ठाकरे ने यह भी कहा कि बाकी लोगों को अपना माता-पिता का नाम लेने में शर्म आती होगी, लेकिन मैं गर्व से कहता हूं कि मैं हिंदू हृदय सम्राट बाला साहब ठाकरे का बेटा हूं, और अगर कोई उनका अपमान करेगा तो ऐसे किसी शख्स के साथ जाना, कोई रिश्ता रखना भी असंभव है।
अब दोस्तों, लोकसभा चुनाव बीत गया। लोकसभा चुनाव में भारतीय जनता पार्टी को महाराष्ट्र में बहुत बड़ा झटका लगा और अब विधानसभा चुनाव वोटिंग होनी है। इस बीच मराठी अस्मिता और गुजरात लॉबी की लड़ाई एक बार फिर शुरू हो गई है। कैसी ये लड़ाई है, क्या कुछ इसमें हो रहा है, उसको भी आपको बताएंगे, लेकिन उससे पहले आपको सुनाते हैं कि राहुल गांधी, राहुल गांधी जब महाराष्ट्र में रैली कर रहे थे तो महाराष्ट्र में उन्होंने गुजरात और महाराष्ट्र को लेकर क्या कुछ कहा, किस तरह से महाराष्ट्र के प्रोजेक्ट्स गुजरात जा रहे हैं, उस पर राहुल गांधी ने किस तरह भारतीय जनता पार्टी को आड़े हाथों लिया, वो भी सुनिए।
अच्छा, महाराष्ट्र की सरकार चला रहे हैं, सुना है, मैंने सुना है महाराष्ट्र की सरकार चल रही है, तो मुझे आप बताइए, अगर महाराष्ट्र की सरकार चल रही है तो वेदांता फॉक्सकॉन का जो सेमीकंडक्टर प्लांट है, डेढ़ लाख करोड़ रुपए का प्लांट, लाखों रोजगार देने वाला प्लांट महाराष्ट्र से गुजरात कैसे चला गया? अगर महाराष्ट्र की सरकार चल रही है तो टाटा एयरबस हवाई जहाज मैन्युफैक्चरिंग प्लांट एक दशमलव एक आठ लाख करोड़ रुपए का प्लांट, जिससे दस हजार, दस हजार युवाओं को रोजगार मिलता, वो गुजरात कैसे चला गया? अगर महाराष्ट्र की सरकार चल रही है तो जो आईफोन बनाने का प्लांट था जो यहां आया था दो लाख करोड़ रुपए का, पिचहत्तर हजार युवाओं को रोजगार देने वाला, वो गुजरात कैसे चला गया? अगर महाराष्ट्र की सरकार चल रही है तो बल्क ड्रग पार्क तीन हजार करोड़ रुपए का, जो अस्सी हजार महाराष्ट्र के युवाओं को रोजगार देता, वो गुजरात कैसे चला गया? अगर महाराष्ट्र की सरकार चल रही है तो गेल का जो पेट्रोलियम प्रोजेक्ट था साठ हजार करोड़ रुपए का, इक्कीस हजार युवाओं को रोजगार देने वाला प्रोजेक्ट, वो गुजरात कैसे चला गया? आपने क्या गलती की है कि आपके सारे के सारे प्रोजेक्ट, सारे के सारे रोजगार दूसरे प्रदेशों में जा रहे हैं? आप में क्या कमी है? क्या आप ये काम नहीं कर सकते?
अब दोस्तों, राहुल गांधी सिर्फ इस मसले तक नहीं रुके। राहुल गांधी ने उस मामले को भी उठा दिया जिसका जिक्र अजीत पवार ने किया था एक इंटरव्यू में। अजीत पवार ने नाम लिया था गौतम अदाणी का कि गौतम अदाणी एक मीटिंग में मौजूद थे, और अब अजीत पवार के उसी बयान को आगे उठाकर राहुल गांधी ने यह सवाल पूछ लिया कि आखिर गौतम अदाणी राजनीतिक मीटिंग में क्यों थे, और अगर वो मीटिंग में थे तो उसके पीछे की वजह क्या थी, वो राहुल गांधी ने खुद बताई।
धारावी को अदानी जी के हवाले कर दिया।
सरकार आपकी नहीं है, सरकार महाराष्ट्र, महाराष्ट्र की नहीं है, सरकार महाराष्ट्र के युवाओं की नहीं है, सरकार अदानी की है। उसने खरीदी है आपकी सरकार, एमएलए खरीदवाए हैं, मीटिंग में बैठा, यह सच्चाई है।
दोस्तों, महाराष्ट्र के चुनाव में धारावी एक बड़ा मुद्दा है जिसका जिक्र राहुल गांधी कर रहे हैं। यानी एक तरफ धारावी का प्रोजेक्ट है और दूसरी तरफ मराठी अस्मिता। उद्धव ठाकरे बार-बार कह रहे हैं कि बाला साहब ठाकरे का अपमान प्रधानमंत्री की तरफ से किया गया और यह मुद्दा महाराष्ट्र के चुनाव में इस बार बहुत बड़ा है। महाराष्ट्र के लोग इसे भूलेंगे नहीं। अब दोस्तों, एक तरफ तो महायुति के बीच में झगड़ा मचा पड़ा है, महायुति के जितने दल हैं सब में आपस में रसाकशी है, बातचीत लगभग ना के बराबर है, संवाद भी नहीं है, कार्यकर्ताओं में कोई संवाद नहीं है। तमाम कारण है जिसकी वजह से महायुति में झगड़ा बढ़ता जा रहा है। और ऐसे में अगर मराठी अस्मिता का मुद्दा बड़ा हो जाता है, अगर मराठी अस्मिता के मुद्दे पर महाराष्ट्र में वोटिंग हो जाती है, तो 23 नवंबर की तारीख महायुति के लिए मुश्किलों वाली हो सकती है और महायुति का जो सपना है सत्ता को हासिल करना, वो सपना भी टूट सकता है। फिलहाल क्या होगा उसके लिए 23 नवंबर का इंतजार कीजिए, लेकिन 23 नवंबर तक महाराष्ट्र की राजनीति की हर खबर ulta chasma uc पर आपको लगातार मिलती रहेगी। ulta chasma uc को सब्सक्राइब जरूर करिए और अपनी राय कमेंट बॉक्स में हमारे साथ साझा करते रहिए। नमस्कार।